ऑलवेज welcome साथियों, Digital Class Hamesha aapke sath। दोस्तों, जो भी कंटेंट अब तक आपको पढ़ाया गया है या फिर आगे इस वीडियो में पढ़ाया जाने वाला है वो कंटेंट आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो दोस्त फीस देने में समर्थ हैं हमें इस नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं at U P I at Paytm लगाकर। जो दोस्त फीस देने में समर्थ नहीं है वो हमें like share and subscribe कर कर भी हमारा सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में जानते हैं कुछ standard centroid, centroid coordinates by Digital Class। अब तक दोस्तों हमने सेंट्रोइड कैसे निकालते हैं, सेंट्रोइड क्या होता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन और अच्छे से पढ़ ली है जानकारी किस प्रकार क्या होता है। तो अब दोस्तों हम कुछ याद करने के लिए जो कि हमें बहुत जल्दी याद रह जाएंगे और जो सिमेट्रिकल आकृति है दोस्तों, इनके ये कोऑर्डिनेट होते हैं, बड़े सिंपल होते हैं। इन्हें याद रखने के लिए हमें पूरा प्रोसेस करने की आवश्यकता नहीं है। कुछ हमें याद रख कर भी बहुत आसानी से हमारे सवाल या कुछ जहां हमें इनका काम लेना है, डेरिवेशन जो भी कुछ आप ड्राइव करना चाहते हो उन्हें आसान करने के लिए इन्हें एक फॉर्मेट में सेट कर दिया गया है। इन्हें याद करने के लिए आप इन्हें इस प्रकार याद रख सकते हैं। वाई बार और वाई एक्स सी, एक्स बार और एक्स सी ये क्या है दोस्तों, distance of centroid from Y axis. Y bar और वाई सी क्या है दोस्तों, distance of centroid from X axis. ये दोस्तों जो आपको एक्स वाई जेड एक्सिस दिखाई दे रहे हैं इस डायग्राम में, इसमें आप देख सकते हैं distance take, taken from reference axis. ये दोस्तों X Y Z reference axis हैं, यहाँ से इनकी डिस्टेंस ली गई है। एक्स बार है दोस्तों, वाई एक्सिस है, इससे जो डिस्टेंस है दोस्तों इसकी बी वाई टू, निचला जो इसका हिस्सा है दोस्तों, निचली इसकी भुजा है ये वी है, और वाई बार क्या है दोस्तों डी बाई टू, जो कि आप देख सकते हैं एक वर्टिकल जो इसकी भुजा है ये डी बाई टू है दोस्तों वाई बार। इस प्रकार ये रेक्टेंगल है दोस्तों, तो इनका हम सेंट्रोइड आसानी से याद रख सकते हैं। इनका सेंट्रोइड डी बाई टू या आप कह सकते हैं बी बाई टू पर होगा। ये इसका डिस्टेंस आपको पता चल गया है दोस्तों। रेफरेंस एक्सिस कहते हैं जो हम एक्सिस से हम डिस्टेंस ले रहे हैं या काउंट कर रहे हैं उसे डिनोट करने के लिए। अब इसी प्रकार दोस्तों एक स्क्वायर होगा तो उसकी भी रेफरेंस एक्सिस से एक्स बार वाई बार बराबर ए बाई टू, क्योंकि इसकी सभी भुजाएं समान होती हैं। इस प्रकार सर्कल है दोस्तों, सर्कल इसकी भी डी बाई टू, एक्स और वाई बार, ये सिमेट्रिकल आकृति है दोस्तों, इनका एक्स और Y bar D by two होता है। एच और बी दोस्तों ये हाइट है, ये विड्थ है इसकी ट्राइंगल की। इनका एक्स बार क्या है दोस्तों बी बाई थ्री पर और वाई बार भी एच बाई थ्री पर होता है। इस प्रकार आप देख सकते हैं ये छोटा सा पॉइंट आपको नजर आ रहा है दोस्तों, यहाँ पर इसका सेंट्रोइड होगा। ये कुछ standard centroids हैं दोस्तों जो आपको ड्राइव ना करने पड़े, डायरेक्ट याद करने के लिए यहाँ लिख दिए गए हैं। आप चाहें तो और भी लिख सकते हैं, बाकी हमने कोशिश की है ज़्यादातर आपको शॉर्ट करके लिखने की, जो बहुत ज़्यादा उपयोग में आते हैं वो आप इन्हें याद रख सकते हैं।
अब ये सेमी सर्कल है दोस्तों, वाई बार है इसका फोर आर बटे थ्री पाई। इस प्रकार दोस्तों आप ट्राइंगल का देख सकते हैं एरिया, ट्राइंगल का एरिया दोस्तों एक बटे दो आधार गुना ऊंचाई होता है। इसमें दो त्रिभुज बना लिए हैं दोस्तों हमने, तो इनका दुगना जो इनका एरिया है क्षेत्रफल को दुगना कर दिया, इसलिए बी एच प्राप्त होता है। अब इसका मोमेंट क्या है दोस्तों, मोमेंट जितना आता है इसका बी एच स्क्वायर बटे सिक्स, इसको भी दुगना कर दिया है, तो हमें मोमेंट मिलता है अबाउट एक्स एक्सिस दोस्तों बी एच स्क्वायर बटे थ्री। अब हम जानते हैं वाई बार इंटू ए बराबर मोमेंट होता है, तो वाई बार क्या होगा, मोमेंट अबाउट एक्स एक्सिस बटे ए। तो इस प्रकार दोस्तों मोमेंट एक्स, ये मोमेंट है about x axis B H square बटे थ्री और इसका एरिया बी एच आता है, हम इसे आसानी से निकाल सकते हैं एच बाई थ्री, या आप चाहो तो याद भी रख सकते हो दोस्तों। सिंगल ट्राइंगल है तो आपको इस प्रकार एक्स, एक्स बार और Y bar B by three और एच बाई थ्री मिलेंगे। और ये डबल ट्राइंगल है, इस तरह का ट्राइंगल है जो एक स्क्वायर को काट के बनाया गया है, इस तरह का कुछ हो तो आप इसका भी यही दोस्तों एच बटे थ्री इसका सेंट्रोइड होता है दोस्तों, ये इनकी डिस्टेंस होती है। इस प्रकार एक ट्रिक है दोस्तों, आप समझ सकते हैं सिमेट्रिक जो आकृति है दोस्तों उनको जोड़ा जाए तो उनका जो सेंटर पॉइंट होता है दोस्तों वहाँ जाके उनका सेंट्रोइड मिल जाता है। जैसे इन दोनों ट्राइंगलों का अलग अलग एच बाई थ्री डिस्टेंस पर है, इनको जोड़ दिया तो दोस्तों ये वाई एक्सिस पर आकर मिलता है। इस प्रकार सिमेट्रिक आकृति कहीं आपको मिले तो आप मोटा मोटा अनुमान लगा के भी इन्हें याद कर सकते हैं और इनका डायरेक्ट सेंट्रोइड निकाल सकते हैं दोस्तों। ये थे कुछ दोस्तों इंपॉर्टेंट सेंट्रोइड, कुछ जो स्टैंडर्ड सेक्शन है दोस्तों, ये आकृति हैं, इनके हमें बार-बार ड्राइव करके निकालने की आवश्यकता नहीं है, ये हमें याद होने चाहिए जिससे हमारी कैलकुलेशन फास्ट हो सके। जब भी हमें ज़रूरत पड़े हम इनका इस्तेमाल डायरेक्ट करेंगे दोस्तों, एक एक को इस प्रकार नहीं निकाल सकते, इसलिए ये आसान है, इन्हें आप आसानी से याद भी रख सकते हैं। यदि आप चाहते हैं दोस्तों और भी आकृति आप उनका सेंट्रोइड काउंट कर सकते हैं और उन्हें लिख कर याद कर सकते हैं, तो आप इन नोट्सों में एक एक्स्ट्रा पेज, पेज भी ऐड कर सकते हैं। उनमें आप अपने नोट्स के लिए ऐड जो भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हो उन्हें भी ऐड कर सकते हैं दोस्तों। आप इनकी फ़ोटो कॉपी कराएं तो बीच में आप एक खाली सिंगल पेज हो, जो ब्लैंक पेज हो दोस्तों, उस पर भी आप इंपॉर्टेंट नोट्स के लिए बीच बीच में चिपका कर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपके लिए भी आसानी हो कुछ इसमें एक्स्ट्रा जोड़ने या हटाने के लिए। वीडियो अंत तक देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक शेयर करते रहें, सपोर्ट करते रहें।